दोस्तों अभी जो वीडियो आपने देखा है जिसमें देश के परदान मंतिरी नरेंदर मोधी रोड़ सो तो कर रहे हैं जमके उनके उपर फूल भी बरस रही लेकिन वीडियो में आपने गौर किया होगा तो इसमें देखने को आपको ये मिला है कि कैसे तिरंगा जंटा जो करते हुए लिकल जाते हैं और आपने देखा कि कैसे जो जंडा है वो रोड के ओपर फेका हुआ मिला जिसको लेकर अब सवाल जो है वो सोसल मीडिया पे लोग खड़ा कर रहा है कि क्या भाजपा का यहीं काम है कि देश के जंडा का इस तरीके से इस तरीके से उसकी बदना इस वीडियो को ट्विट करते हुए यह लिखा गया है वहीं आप देखिए जैन जो के इस वीडियो को ट्विट करते हुए लिखते है वाइस ओल्ड सैपरॉन लवर्स रिस्पेट दा ट्रीकलर अब यह वीडियो जो है आपको देखने को मिलागा सोसल मीडिया पे बहुत तेजी से वारल हुआ है और जिसमें यह देखा गया है कि मोदी जी का रोट सो चल रहा है फूल भी बरस रही है मोदी के मोदी जी के उपर लेकिन तिरंगा जो है वो रोड के उपर फेका हुआ आपको दिखाए देरा और उसे उठाने वाला कोई नहीं है कोई उठादा वो पहली बार को नहीं है आपको देखने को मिला इससे पहले भी कई बार आरोप लग चुके है भाजपा के उपर के यह भाजपा की सरकार जो है वो कहीं ना कहीं तिरंगे का अपमान करती है आपको बता दू कि कई बार बीजेपी के नेसा बीजेपी के विधायक ग्रे मंतरी चाहे वो थुद परदान मंतरी क्यों ना हो कूछ इस तरीके का काम करते हुए दिखाई दिये तिरंगे के साथ जो कि तिरंगे का अपमान है आपको बता दू एक यूदर लिखते है महावीर जैन नाम के यूदर है जो लिखते है भाई इनका इससे कोई लेना देना नहीं ह देश से मतलब होता तो देश का भला करते ना के अपने दोस्तों का रवी कुमार है जो लिखते है राहूल गांदी ने ये किया होता तो गोधी मिडिया ने अब तक देश दुरोही का तंगा दे दिया होता ये रवी कुमार है जो लिखते है और इस वीडियो को ट्विट कर जब ये सामने आपको दिखता है तो आप कैसे अपने हाँ जो है वो उठा लेते हैं और इस तिरंगे के आगे जो है वो आप जुख जाते हैं क्योंकि तिरंगा जो है वही हमारे देश का सान और वही अगर जमीन पर फेका हुआ दिखाये दे चाहे कोई भी रोट सो करता उससे कोई मसला बनी देश के परदान मंतरी क्यों ना हो अगर सामने तिरंगा जंडा दिखाये दे तो उसको रिस्पेक्ट देना किसना जरूरी हो जाता है या आप जानते हैं आप किस तरीके से देखते हैं उखते हुए सवाल को जो सोसल मेडिया पे दिखाये दे रहा है तिरंगे जंडे को लेकर और इस रोट सो को लेकर इसके बारे में आप अपनी राय कमेंट बॉक में जरूर दीजे उन्ते हैं आप से अगले विडियो में